जय गौ माता की, जय भारत माता की। दोस्तों, आज का हमारा विषय रहने वाला है मेष राशि को लेके जनवरी का महीना आपको क्या देने वाला है, क्या समस्याएँ खड़ा करने वाला है और कौन सी समस्याओं का सलूशन जनवरी का महीना आपके लिए करने वाला है। इसके अलावा विद्यार्थियों के लिए महीना कैसा रहेगा, आपके स्वास्थ्य की स्थिति कैसी रहेगी, कोर्ट कचहरी से जुड़े हुए मामले आपके लिए कैसे रहने वाले हैं और क्या उपचार करना चाहिए, यही विषय आज का हमारे रहने वाला है। तो दोस्तों, मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर स्वागत करता हूँ। और यदि आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। यही विनती फेसबुक से जुड़े हुए मित्रों से है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आइए इस विषय पर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, जनवरी का महीना राहु के साथ चंद्रमा दोनों का एक साथ लगन में बैठना और नए साल का प्रारंभ होना, ये कहीं ना कहीं छोटी मोटी परेशानियों को देने वाला है, मानसिक कष्ट को देने वाला है, स्वास्थ्य में कुछ दुविधाएँ देने वाला है। परंतु ऐसा नहीं है कि पूरा महीना आपका ऐसा जाने वाला है या पूरा साल ऐसा जाने वाला है। ये कुछ ही दिनों की बात है, उसके बाद आपकी स्थिति बेहतर होगी, क्योंकि इसी महीने में बहुत से ग्रह आपकी कुंडली में परिवर्तन करके आपको लाभ की ओर ले जाने वाले हैं। तो दोस्तों, मेडिटेशन पर फोकस करिएगा ताकि मानसिक परेशानियाँ आपके लिए ज्यादा ना बढ़े। वात रोग बढ़ सकता है, वात रोग पर नियंत्रण करने के लिए सैर जरूर कीजिएगा और समय पे खाना पीना खाइएगा और मेडिसिन का सहारा लेके अपना चेकअप जरूर करिएगा, समय पर दवाई लीजिएगा तो कोई ज्यादा बड़ी आपके लिए समस्या नहीं खड़े होने वाली है। हल्का सा पेट में जो है पेन भी हो सकता है और पेट से गैस उठकर सिर में जा सकती है, जिससे सिर भारी या सिर में दर्द की शिकायत हो सकती है। तो ऐसी स्थितियों से बचने के लिए आपको प्रयत्न करते रहना पड़ेगा। वो आयुर्वेद हो या एलोपैथिक, कोई भी मेडिसिन लाइन है, उससे आप सहारा लेकर आप इन समस्याओं को कम कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, संतान पक्ष को थोड़ा बहुत कष्ट हो सकता है, तो संतान पर ध्यान अत्यधिक दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों, विद्यार्थियों को इस वर्ष में, इस महीने में बहुत ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है, क्योंकि पंचम भाव पर राहु की दृष्टि है जो कि अच्छा नहीं है, और राहु अभी परिवर्तन करने वाले नहीं है, साथ में चंद्रमा है, तो एक जो है टकराव की स्थिति आपके लगन पर है, लगन में है, और वही दृष्टियाँ आपके जो है विद्या स्थान पर पड़ रही हैं। तो एक स्थिरता के साथ मन करके आप अपने विजय को हासिल कर सकते हैं। जुनून के साथ आप अपनी हर समस्या का सलूशन कर सकते हैं। लापरवाह मत होइएगा, क्योंकि आप एग्जाम में रह सकते हैं। अगर आपका कोई एग्जाम है या गवर्नमेंट साइड से है या किसी भी जगह से आप एग्ज़ाम दे रहे हैं या स्कूल में है तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की आवश्यकता पड़ने वाली है। तो इसलिए दोस्तों मेहनत के साथ आगे बढ़िएगा। इसके अलावा दोस्तों यदि आप कानूनी मामलों में फंसे हुए हैं, कोर्ट कचहरी के चक्कर काट रहे हैं, तो ये महीना आपको राहत देने वाला है, क्योंकि इस महीने में आपका दबदबा बढ़ने वाला है और जिसके खिलाफ या जो आपके खिलाफ केस को लड़ रहा है उसका दबदबा कम होने वाला है, अर्थात आप जीत को हासिल कर सकते हैं इस महीने में। इसके अलावा दोस्तों 12 जनवरी को मंगल मार्गी होने जा रहे हैं, जो कि आपके लिए अच्छा होने वाला है, अच्छा फल देने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों 14 जनवरी को सूर्य परिवर्तन करेंगे, आपके दसवें स्थान पर जाएँगे, वो भी आपको अच्छा ही फल देंगे। और 17 जनवरी को एक बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है, जो कि ढाई वर्ष के बाद ये परिवर्तन होगा और ये परिवर्तन आपके एकादश भाव में होने वाला है, क्योंकि शनि कुंभ राशि में 17 जनवरी को विराजमान होने वाले हैं और ये आपका एकादश स्थान बनता है। यहाँ पर हर ग्रह बैठकर अच्छा ही परिणाम देता है, तो शनि भी यहाँ पर बैठकर आपकी बहुत सी समस्याओं का सलूशन करने वाले हैं। तो शनि का स्मरण करते रहिएगा ताकि उनका आपकी तरफ ध्यान बढ़ जाए, जिससे आपकी समस्याएँ कम हो जाएँ। इसके अलावा दोस्तों शुक्र जो है 22 जनवरी को परिवर्तन करेगा। शनि के साथ बहुत अच्छा अद्भुत मिलन होने जा रहा है शुक्र और शनि का, जो कि एकादश भाव में दोनों ग्रह एक साथ बैठकर आपके सुख सुविधाओं में चार चाँद लगाने वाले हैं। तो बस थोड़ा सा समय है, स्टार्टिंग भले ही थोड़ी समस्याओं से संबंधित है, मानसिक चिंताएँ भी हैं, शारीरिक परेशानियाँ भी हैं, कष्ट भी हैं, धन का भी अपव्यय अधिक ज्यादा है, धन बर्बाद बर्बाद होने वाला है स्टार्टिंग में। तो दोस्तों उसके बाद सब कुछ स्थितियाँ बेहतर होने वाली हैं और सबसे ज्यादा बेहतर जो है फल आपको आपकी कुंडली में 22 अप्रैल के बाद जो गुरु परिवर्तन करने वाले हैं, गुरुदेव आपके लगन स्थान पर बैठने वाले हैं, जो कि पंचम दृष्टि से आपके विद्या स्थान में बढ़ोतरी करेंगे। सप्तम स्थान पर दृष्टि डालकर यदि आप विवाहित हैं या विवाह में बाधाएँ चल रही हैं तो वो सभी बाधाओं को समाप्त करने वाले हैं। तो इस प्रकार से गुरु की जो है तृतीय दृष्टि आपके भाग्य स्थान पर पड़ने वाली है, पंचम दृष्टि विद्या स्थान पर, सप्तम दृष्टि आपके सातवें भाव पर और दसवीं दृष्टि आपके जो है व्यवसाय पर, आपके बिजनेस पर, आपकी नौकरी पर, यहाँ पर सभी जगहों पर बृहस्पति बहुत अच्छा परिणाम देंगे। बस थोड़ा सा आपको विलंब करना पड़ेगा। फिलहाल की स्थिति में आपको वात रोग पर नियंत्रण करना चाहिए और कुछ भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। नए कार्य को करने से बचना चाहिए और किसी को उधार धन देने से भी आपको बचना चाहिए, क्योंकि वो धन आप यदि किसी को देते हैं तो इससे आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं जिसको भी आप देंगे, क्योंकि आपका समय अच्छा नहीं है। और ये आप जानते ही हैं कि जब समय अच्छा ना हो तो अच्छा करके भी कई बार परेशानियां उठानी पड़ती हैं और अपने ही बारे में कुछ बुरा सुनना पड़ता है। तो इसलिए दोस्तों थोड़ा सा विलंब कीजिए और इस कठिन समय को काटने के लिए मैं आप लोगों को कुछ उपाय सजेस्ट करना चाहूंगा जिससे आपको समस्याओं से लड़ने में बहुत ज्यादा हिम्मत मिलेगी और बहुत सी स्थितियां आपके लिए अच्छी हो जाएंगी। शिव भगवान का स्मरण कीजिएगा, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कीजिएगा और दूध में काले तिल सफेद तिल मिलाकर यदि आप शिवलिंग पर अर्पण करते हैं तो ये सभी परेशानियां आपके जीवन से छू मंतर हो जाएंगी और भगवान शंकर की अत्यधिक प्रसन्नता आपकी समस्त परेशानियों को हर लेगी। यही जल आप इसी प्रकार से शिवलिंग पर और पीपल पर भी अर्पण कर सकते हैं। सोमवार के दिन शिवलिंग में जरूर जाइएगा। और विद्यार्थियों के लिए बृहस्पति की आराधना करना बहुत आवश्यक है। बृहस्पति के ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करिएगा या फिर ओम बृहस्पति नमः इस मंत्र का जाप कीजिएगा और पानी में थोड़ी सी हल्दी डालकर आप प्रतिदिन स्नान कीजिएगा तो गुरु की आपको असीम कृपा प्राप्त होगी। जो पेपरों में आ रही बाधाएं समाप्त होंगी। विद्या क्षेत्र में कोई छोटी से बड़ी भी परेशानी है वो भी आपकी समाप्त हो जाएगी। तो दोस्तों इसके साथ में मैं आपसे एक विनती करना चाहता हूं कि आपको उसका फल भी अच्छा मिलेगा और भगवान की आपको असीम कृपा भी देखने को मिलेगी। जरूरतमंदों की मदद करिएगा, भूखों को खाना खिलाइएगा, सर्दी का मौसम है, हर एक जीव जंतु की रक्षा कीजिएगा और चाहे वो भले मनुष्य हो, पशु हो या पक्षी हो, सभी का एक साथ साथ देने का प्रयास कीजिएगा तो माँ भगवती आपका भला जरूर करेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। दूसरी हमारी वीडियो बनने वाली है वो वृषभ राशि के लिए, तो वृषभ राशि वालों को थोड़ा सा वेट करना होगा। अंत में दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और कमेंट में जय गौ माता की जरूर लिखिएगा। आपको वीडियो कैसी लगी है ये भी बताइएगा और आपके मन में क्या प्रश्न है वो प्रश्न भी जरूर लिखिएगा। हमारा प्रयास रहेगा कि हम आपके उस प्रश्न का उत्तर दे पाएं और अपना कर्तव्य निभा पाएं। जय गौ माता की, जय भारत माता की।